दोस्तो आप सबका मोस्ट वेलकम है आपके अपने फेबरेट वीटुब चैनल साहिल फ्री डिस में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आप बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास एक बड़ी सी डिस है सी बैंड की डिस है तो दोस्तो क्या उस पे फाइब जी लगाने से चैनल्स आपको देखने को मिलेंगे और अगर आपके पास बड़ी डिस है और उस पे चैनल्स नहीं है एक बनाट चलने दो चलने दो दोस्तो आप सब का मोश्ट वेलकम करता हूँ आपके अपने फेबरेट यूट्यूब चैनल साहिल फरेडिस में दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ 5G C-Band LNB के बारे में दोस्तो अगर आपके पास एक बड़ी सी डिस अंटीना लगा हुआ है और आपके पास सिगनल नहीं मिल रहा है तो दोस्तो क्या आपको 5G LNB लगाने से सिगनल मिलेगा या 5G LNB कौन सी लगा है सारी डिटल दोस्तो इस वीडियो में इंकलूट करूँगा तो दोस्तो आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा एक प्यारा सा कॉमेंट जरूर कीजिएगा कि आपके पास कितनी डिसे हैं कितने डिस हैं आप अभी इस समय इस्तेमाल करत ठेसे और पहले कितने करते थे और और कौन कौन से चानल देख देख रहे हैं तो थोड़त सा टाइम निकाल के बाहन हमारी बातों को सुंते आप कॉमेंट भी कर दीजेगा तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं सी बेंड डिस के बारे में से बेंड की डिस पर अब फाइब जी एलं नहीं मिल रहा है अब जब 5g अलम भी आप लगाएंगे तो यहां पर दो जो चैनल पहले आपको देखने को मिल रहे थे वह आपको नहीं मिलेंगे कुछ और कुछ मिलेंगे भी तो कम चैनल मिलेंगे जैसे कि दोस्तों 자रा के चैनल तो आपको आपको नहीं मिलने वाले तो दोस्तों आपके पस नो सिंगनल हो गया है तो आप बस इतना समझ जाए एंटेना घूमाने से कोई फाइदा नहीं आपके महां 5G चालू हो चुका है 5G के लिए दोस्तों ये LNB के आगे मैंने एक दूसरे LNB का क्लैम्प लगाया है क्योंकि मुझे छोटी डी संटीने पर भी ये काम कर रहा है 5G LNB कुछ इस परकार से होती है ये वाला हिस्सा काफी बड़ा होता है और ये वाला हिस्सा इधर को साइड में होता है लेकिन अंदर उसके प्लेट का ही पूरा कमाल होता है दोस्तों ये कुछ इस परकार से आपको लोकल मार्केट में भी मिल जाएगी और अगर आप ऑनलाइन सौपिंग करने के सौखीन है तो आपको ऑनलाइन भी ये LNB मिल जाएगी तो पूरी डिटल बताऊंगा ऑनलाइन का मतलब इस समय मेरी समझ से बेवकूफी का सौधा होगा इसलिए दोस्तों क्योंकि दोस्तों हम दो से धाई हजार रुपए इस LNB में लगाएंगे इस LNB की कीमत ही से दो से धाई हजार रुपए आपको देने पड़ेगा उसके बाद आप अंटीना अगर आपने खरीद नहीं है या खरीदने लगा रखा है तो छोड़ दो लेकिन सिफ LNB में रही हजार रुपए जाने वाले हैं अगर आप बहुत ज्यादा ही सौखीन आदमी हो तो खरीच सकते हो लिंक डिसक्रेशन में है इसकी कीमत पंदरा सो रुपए से लेके दो हजार रुपए के बीच में आने वाली है जो इंडिया में मिल रही है उनकी बात कर रहा हूं लेकिन दोस्तों अगर आप किसी बाहर के देश से मंगवाते हैं तो उसमें आपका जो इंटरनेशनल जो टैक्स वगरा होता है लगबग चार से पांच जार रुपए की वह पड़े जाएगी अगर आप मंगाते हैं तो और अगर कोई अगर आपको लोकल एलनवी देता है चार से पांच सो रुपए में तो वह एलनवी आप मत लीजेगा वह एलनवी आपकी किसी भी यूज की नहीं है वह एलनवी बिल्कुल ही काम नहीं करने वाली है तो दोस्तों अभी जो सी बेंड की इस्ति अभी को मंगाया है लगभग दोस्तों दो सौ मीटर पर है फाइव का जिसके कर searching मिलते तो है लेकिन दोस्तों मुझे पूरे चैनल नहीं मिलते हैं जब तक पूरे चैनल नहीं आएगा दोस्तों और याद रखिएगा एक सब्सक्राइब को लगाएंगे आपको मुश्किल से मुश्किल 25-30 चैनल मिलेंगे और 25-30 भी मिल गया तो बहुत जादा मिल गया पहले आते थे तीन-तीन सो चैनल हमें देखने को मिलते थे लेकिन दोस्तों अभी चैनलों की संख्या कम होगी हाँ पार्क सेट पर आपको चैनल लगवग सो के अंदर ही मिलेंगे 80-80 चैनल मिल जाएंगे तो कुल मिला जुला कि दोस्तों अगर आपके पास कोई पुरानी डिस है जिसमें सी कि पुरानी वाली लगी थी तो दोस्तों अब यह मत समझें कबार में आप उसे भंगार में बेच दो बिल्कुल मत बेचिए कर दोस्तों अपनी एलन भी रखे रहो हो सकता आने में कोई नया जुगार आ जाए जिससे आपकी पुरानी अलन भी बन जाए और आपकी जो डिस